तो बोले कि यार इसको कैसे सर ने सेलेक्ट कर लिया, इसकी तो शक्ल ही अच्छी नहीं लगती है, इसको कैसे दूँ। उसने मेरे को कपड़े नहीं दिए पंद्रह मिनट तक। आपको स्टेज पे भी काम करना होता है, इवन हमको छोटे से छोटा काम करना होता है, झाड़ू लगाने से पोछा लगाने तक का काम करना होता है, तब जाके हमको एक किरदार मिलता है एक महीने बाद में। उसके लिए भी वेट करना पड़ता है, उसमें भी मुश्किल से एक लाइन तो मैं ज़्यादा बोल रहा हूँ, आधी लाइन मिलती है या एक वर्ड मिल जाता है। अगर इफ़ इन केस मुझे नहीं मिलता तो मुझे मेरा पैशन, मुझे मेरा काम से जो प्यार है, मुझे फॉलो करना था, मुझे आगे बढ़ना था, तो मुझे कहीं ना कहीं रास्ते तो ढूंढने ही थे। मुझे कुछ लाइन्स दी गई, ए, पुलिस वाले से समथिंग थी, कुछ डंडा वंडा ऐसे ही क्यों कुछ पकड़ाया था, बोले ऐसा ऐसा डायलॉग है तुम बोलो। ये सब मनगढ़ंत बातें हैं।
हौसलों में पंख लगा आसमां उड़ जाने की ख्वाहिशें है आँखों में देश भर छा जाने की। उम्मीद है, उम्मीद है, उम्मीद है, उम्मीद है।
Inspiring Stories of Humans.
नमस्ते Tarun जी, स्वागत है आपका हमारे इस पॉडकास्ट में।
नमस्ते, thank you so much.
तो वैसे तो आप क्वाइट फेमस हैं, लोग आपको जानते हैं, आप एक्टर्स वाली इंडस्ट्री में काफ़ी टाइम से काम कर रहे हैं, बट आप हमारे इस पॉडकास्ट पर पहली बार आए हैं, तो मैं चाहता हूं कि आप थोड़ा अपने बारे में बताएं ताकि हमारी जो ऑडियंस आपको देख रही है वो आपको पहचान सके।
जी अनंत, मैं Udaipur से हूँ और कई सालों से फिल्म लाइन में, थिएटर में काम कर रहा हूँ और मैं born and brought up Udaipur से ही है, मेरा फैमिली यहीं पर है और बेसिकली यहीं से स्टार्ट किया है।
हम्म। ओके। ओके। अच्छा।
सो कॉलेज से जर्नी स्टार्ट हुई मेरी।
हम्म।
लाइक like, मैंने थोड़ा सा singing से स्टार्ट किया था कॉलेज में, स्कूल्स में कुछ छोटे मोटे शोज़ करना स्टार्ट किए, तो अप्रिशिएशन मिला कि नहीं यार करना चाहिए।
ओके। हाँ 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 हाँ। हाँ, तारीफ होती है तो आदमी अपने आप करता है कि हाँ भाई कुछ तो है।
हाँ, मतलब लाइक ऐसा था ना कि यार कर सकता हूँ, कोई अगर आपको पीछे से बोलता है तो एक हिम्मत बनती है, तो वो वाली चीज़ हो गई।
हाँ हाँ।
singing से स्टार्ट किया, फिर स्कूल में गाना स्टार्ट किया, फिर धीरे धीरे कॉलेज में आए, फिर कॉलेज में आ, अच्छे शोज़ करने लगे और बाहर के कॉलेजेस में जाके अपने बैंड के साथ में शोज़ करने लगे। तो आ, बहुत हिम्मत मिली कि टीचर्स भी वगैरह, फैकल्टीज वगैरह बोलने लगी कि यार नहीं Tarun तुम कर सकते हो, वॉइस अच्छी है तो कुछ करो।
हाँ।
तो थिएटर जब स्टार्ट किया था उससे पहले मैं singing कर रहा था, तो singing के दरमियान किसी ने बोला कि आप अगर इतना अच्छा एक्सप्रेशंस के साथ में लाइव शोज़ करते हैं तो आप थिएटर ज्वाइन कीजिए, तो काफ़ी चीज़ें आपके अंदर और सुधरेगी और सुधार आएगा चीज़ों में।
हम्म, अच्छा। अच्छा।
कुछ कमियां थी उस टाइम, नया नया स्टार्ट किया था, तो ये जर्नी स्टार्ट रही और फिर singing से थिएटर, थिएटर से फिल्म लाइन का सफ़र स्टार्ट हुआ।
हाँ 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 हाँ। सो ये तो आपने बता दिया अपनी स्कूलिंग की, अपनी क्वालिफिकेशन की बातें जो जो थी। अब मैं चाहता हूँ कि जैसे कि आपने बताया कि आप अभी एक्टर हैं, आप इस इंडस्ट्री में हैं एंटरटेनमेंट वाली, तो इस इंडस्ट्री में आप कैसे आए?
ये अच्छा क्वेश्चन किया अनंत आपने। बेसिकली मैं आपको बता ही रहा था कि जैसे कॉलेज में मैं शोज़ करता था तो singing शोज़ होते थे, तो टेक्नो में कभी पैसिफिक, कभी गीतांजलि, इस तरीके से हम लोग इवेंट करते थे।
हम्म ओके।
तो बैंड भी होते थे, कभी सोलो singing भी होती थी। तो जब मैं परफॉर्मेंस दे रहा होता था तो कुछ लोग आके मुझसे मिलते थे कि Tarun यार तुम्हारा singing अच्छा है, तो मैं ना एक्सप्रेशंस के साथ में गाते तो हो ठीक है, तो इसका यूज़ करो, थिएटर जाओ, थिएटर ज्वाइन करो, उससे क्या होगा ना तुम में कॉन्फिडेंस तो आएगा ही, स्टेज फियर भी कम होगा।
अच्छा। हम्म,
हालांकि उस टाइम मुझे इतना नहीं था, फिर भी कहीं ना कहीं रहता है, तो वो कम होगा।
हाँ हाँ।
और प्लस तुम बहुत ज़्यादा चीज़ें सीख पाओगे, एज एन एक्टर भी ग्रो करोगे और दूसरे डिपार्टमेंट में तुमको पता चलेगा कि क्या क्या कैसे काम किया जाता है।
हाँ, राइट।
तो उस दरमियान मैंने उन लोगों की बात सुनी। फिर Udaipur में एक थिएटर है नाट्यांश करके, तो मैंने वो ज्वाइन किया और वहाँ से मैंने मेरी जर्नी स्टार्ट करी।
हाँ। तो हम देखते हैं कि हमको ऐसा बोला जाता है कि जैसे कि आपने नाट्यांश का बताया कि आप वहाँ पे जाके आपने थिएटर की प्रैक्टिस वगैरह वो सब करी, तो ऐसा बोला जाता है कि आप किसी फिल्म स्कूल में जाते हो तो वहाँ पे जाके आप अच्छी तरीके से और ख़ुद को ग्रो कर सकते हो, आप खुद को फ्लरिश और वो सब कर सकते हो।
जी।
तो आपके अकॉर्डिंग फिल्म स्कूल में जाना ज़रूरी है?
आ, मेरे हिसाब से कोई ज़रूरी नहीं है आप फिल्म स्कूल में जाएं या ना जाएं, आप किन लोगों के बीच में अच्छा काम कर रहे हैं ये बहुत मैटर करता है। फिल्म स्कूल जाने के बाद भी कई लोग हैं जो कुछ नहीं ढंग से कर रहे हैं, समझ रहे हो आप मेरी बात को। सपोज वो तो हमारे पास एक अपॉर्चुनिटी थी हमको मिल गई, अगर इफ़ इन केस मुझे नहीं मिलता तो मुझे मेरा पैशन, मुझे मेरा काम से जो प्यार है मुझे फॉलो करना था, मुझे आगे बढ़ना था, तो मुझे कहीं ना कहीं रास्ते तो ढूंढने ही थे।
मिल हम्म।
तो होता क्या है ना कि हम लोग आ, फिल्म स्कूल के नाम पे क्या है ना कि हम बोल देते हैं कि वहाँ जाते हैं तो ही एक्टर बन पाएंगे, ये सब मनगढ़ंत बातें हैं।
मिलते हैं।
आप किसी भी एक अच्छे शॉर्ट फिल्म डायरेक्टर या किसी फिल्म डायरेक्टर, मैं शॉर्ट फिल्म भी नहीं बोलूँगा, एक अच्छे डायरेक्टर के साथ में अगर आप जुड़ के एज एन असिस्टेंट भी काम कर रहे हैं तो आप इतना कुछ सीख रहे हैं जो शायद उस फिल्म स्कूल में फिल्म स्कूल में भी ना सीख पाए।
सर।
समझ रहे हो बात को? तो ये चीज़ें मैटर नहीं करती कि आप किस फिल्म स्कूल स्कूल से हैं, क्योंकि मास्कॉम है या एफ टी आई आई है, एन एस डी है, थिएटर्स है, बहुत सारे ग्रुप बने हुए, बैरी जॉन्स हैं, बोलते हैं कि वहाँ से बड़े बड़े एक्टर्स निकले, बैरी जॉन्स से Shahrukh Khan सर निकले और बहुत बड़े एक्टर्स वहाँ से निकले, और कई दूसरे अनुपम खेर एकेडमी है सर से के वहाँ से निकले।
हम्म। हाँ हाँ। हम्म,
तो बेसिकली होता क्या है ना कि हर जना अगर वहाँ जा रहा है तो ऐसा तो नहीं है कि हर जना स्टार बन रहा है, वो चीज़ है।
हाँ हाँ हाँ, राइट।
आपको एक अच्छा डायरेक्टर अगर मिल जाता है ना तो आप एक अच्छे एक्टर अपने आप बन जाएंगे या एक अच्छे आर्टिस्ट अपने आप बन जाएंगे। बस आपको एक अच्छा पर्सन मिलना चाहिए जो आपके पीछे कैमरा लेके खड़ा हो, आपको शूट कर रहा हो, क्योंकि आपको वही समझ सकता है। आप कितना भी थिएटर चले जाएं या कितना भी फिल्म स्कूल चले जाएं, अगर आप ऑन स्क्रीन पे या सेट पे ज़ीरो है ना तो वो सारा ज़ीरो हो जाता है जो आपने सीखा है।
तो जैसा कि आपने बताया कि डायरेक्टर है वो पहचान लेता है कि किसको एक्टर बन सकता है, कौन नहीं बन सकता, वो वाली चीज़।
जी।
तो जैसा कि हम बात करते हैं, एक होता है कि जैसे आप भी डायरेक्टर हैं, आप कास्टिंग करते हैं, तो हमने ये चीज़ सुनी है कि लोग कहते हैं कि अब पैसा फेंको और एक्टर बन जाओ, तो ऐसा होता है सही में?
आ, पैसा फेंको एक्टर बन जाओ नहीं कहूँगा मैं, कुछ चार्जेस होते हैं रजिस्ट्रेशन के जो कुछ लोग करते हैं, बट मेरे हिसाब से वो नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर किसी एक्टर को आप हायर कर रहे हो तो उसका सबसे मेन कंसर्न उस चीज़ को लेके होता है कि वो उस चीज़ के लिए आप खुद चल के आया, मैंने तो फ़ोन नहीं किया, पोस्ट देखी वो आया है, तो मतलब उसको कुछ ना कुछ करना है।
करना है, हाँ।
तो चीज़ क्या होती है ना, कभी कभी कुछ चीज़ें होती हैं जो रजिस्ट्रेशन पे बेस्ड होती हैं, बट वो नहीं लेना चाहिए, ये भी मैं बोलूँगा। उसका रीज़न ये है क्योंकि जो अच्छे प्रोडक्शंस होते हैं वो कभी भी पैसा नहीं मांगते हैं, वो पैसा देते हैं आपको काम करने का। अगर मुझे आपसे काम करवाना है तो मैं आपकी काबिलियत से आपके साथ में काम करूंगा, ना कि मैं ये बोलूँगा कि आ, मेरे को पैसा दो। अगर मेरे को ही पैसा दे रहे हो तो फिर मैं आपको क्या दे रहा हूँ, मतलब कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो होता क्या है ना, ये जो बड़े प्रोडक्शंस हैं क्लियरली बोलते हैं कि ये स्क्रिप्ट है, ये किरदार है, हमको अब समझ में आ रहा है। तो मेरा भी पैटर्न ऐसा ही रहता है और मैं बहुत उसमें डिटेलिंग में जाता हूँ, फ़ोटोज़ मंगवाता हूँ, प्लस उनसे फ़ोटोज़ देखने के बाद मैं किरदार को बिल्कुल संजीदगी से देखता हूँ कि ये उस किरदार के लिए है या नहीं है, प्लस उस स्क्रिप्ट के अकॉर्डिंग ये डायलॉग बोल पाएंगे, इनके एक्सप्रेशन एक्सप्रेशंस कैसे जाएंगे, देन हम उस चीज़ को कंटिन्यू करते हैं। फिर मैं डायरेक्टर के पास में भेजता हूँ कि आप मेरी जिम्मेदारी से इसको लीजिए, इसकी एक्टिंग बहुत अच्छी है। पूरा एक प्रोसेस होता है, हवा हवाई नहीं होती। Casting Director बोलते हैं कि बस उसने बोला है उसने ले लिया, ऐसा नहीं होता है। पूरा प्रोसेस होता है, एक चेन होती है जिसको हमको पूरा देखना होता है, देन फिर वो सेट में जाता है और फिर उस लेवल पे काम करता है। और जहाँ तक आपने पैसों की बात करी तो कुछ लोग होते हैं सर मैं दे दूंगा, तो हम बोलते हैं कि आप दे देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अब उस पैसों का सही से उपयोग आपके मतलब आपके किरदार पे हो रहा है नहीं हो रहा है। मैं पैसे ले भी लूंगा, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, बट आप उस कैरेक्टर के लिए नहीं बने हो। आप पैसा देके चले जाओगे तो एक जगह आप ज़्यादा से ज़्यादा कर लोगे, आगे क्या करोगे, कहाँ कहाँ पैसा बांटोगे?
आगे क्या करो।
आपको एज एन एक्टर खुद को साबित करना है ना, तो फर्स्ट आप अपना प्रोफाइल भेजिए, आप अपने कैरेक्टर को समझिए कि मैं किस कैरेक्टर की बात कर रहा हूँ, उस कैरेक्टर के अकॉर्डिंग एक ऑडिशन बनाइए, फिर एक इंट्रो बनाइए, इंट्रो के बाद एक ऑडिशन होता है, मतलब पूरा प्रोसेस होता है ये। फिर हम लोग जज करते हैं, फिर किरदार को मैच करके हम डायरेक्टर को बोलते हैं कि मैं आपको बोल रहा हूँ, आपको जो किरदार चाहिए आप ये लीजिए, आपसे ज़्यादा अच्छा ये काम करेंगे, आपकी सोच से ज़्यादा अच्छा ये काम करके दिखाएंगे। फिर ये सारा प्रोसेस ऐसा कंटिन्यूसली चलता है, देन फिर वो सेलेक्ट होता है। ये पूरा सीन है।
तो जैसे कि आपने बताया कि पूरा प्रोसेस वगैरह रहता है, तो मैं चाहूँगा कि आप इन डिटेल थोड़ा सा बताएं कि क्या रहता है।
जी।
मतलब जैसे हम ग्लैमर वर्ल्ड की बात कर रहे हैं तो इसमें ए टू जेड तक आप पूरा इन डिटेल बताइए कि कैसे एक एक्टर स्क्रीन पर दिखता है।
आ, देखो आनंद, क्या होता है, इसमें पूरा प्रोसेस होता है। जैसे हमारे पास रिक्वायरमेंट्स आती है डायरेक्टर के थ्रू या प्रोडक्शंस के थ्रू कि सर हमको आ, ये प्रोडक्ट शूट करना है, सर हमको ये वेब सीरीज़ करनी है या फिल्म करनी है, म्यूज़िक वीडियो करना है, एक्स वाई जेड जो भी उनका प्रोडक्ट होता है।
हम्म। ओके। ओके।
हमको दो फीमेल की रिक्वायरमेंट है, दो मेल की रिक्वायरमेंट है, एक्टर चाहिए, ये एज होती है, ये ये एज क्राइटेरिया चाहिए और इस तरीके का किरदार है, चार लाइन हमको दे दी जाती है।
अच्छा।
अब आप आप जानो, आपका काम जाना, हमको अच्छे मजे हुए कलाकार चाहिए, दैट्स इट.
हाँ।
अब हमारा जो प्रोसेस स्टार्ट होता है वो कैसे होता है, हमा हमारा जो होता है हम रिक्वायरमेंट डालते हैं पब्लिकली इंस्टाग्राम पे, जो भी सोशल मीडिया के थ्रू है या हमारे ग्रुप्स में है कि भाई मुझे सपोज 18 से 25 साल की एक लड़की चाहिए, एक लड़का चाहिए, आ, एक लड़की का एज होगा 30, लड़की का होगा 25 और एक फादर का रोल करना है तो एक उसके लिए 50। तो इस तरीके से हम प्रॉपर रिक्वायरमेंट डालते हैं। फिर हमारे पास में अप्रोच आती है, सर मैं आपको आ, अपना प्रोफाइल भेज रहा हूँ, तो उस अकॉर्डिंग हमारे पास प्रोफाइल आती है।
अच्छा।
फिर हम उस प्रोफाइल में से देखते हैं कि हाँ ये इस एज के अकॉर्डिंग लग रहा है नहीं लग रहा है। फिर हम उनको सेलेक्ट करते हैं, फिर उन उनसे सबका अपना एक इंट्रो वीडियो मंगवाते हैं। तो उस इंट्रो वीडियो में होता क्या है ना कि वो जब बोलते हैं कैमरे के सामने, वहीं हमको पता चल जाता है कि ये जो डायलॉग्स है वो बोल पाएंगे नहीं बोल पाएंगे।
सो, आपने ये तो बता दी कि पीछे क्या होता है, casting director क्या क्या करता है। सो, आप भी एक एक्टर हैं और आप भी इस पूरे प्रोसेस से गुजरे होंगे, तो आपका पर्सनल एक्सपीरियंस बताइए।
बिल्कुल। अनंत, इसमें क्या है ना, बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरीज है।
हम्म।
आ, मतलब मैंने थिएटर किया, जैसा मैंने आपको बताया, नाट्यांश के थ्रू गया, फिर मैंने गुजरात में भी रहा, मैं अहमदाबाद में, वहाँ से भी मैंने बहुत कुछ सीखा, थिएटर के थिएटर ग्रुप्स के जो लोग थे उनसे सीखा। तो जर्नी ऐसे स्टार्ट हुई तो पता चला कि आ, क्या होता है ना, बैकहैंड में काम बहुत सीखना होता है।
हाँ।
आपको स्टेज पे भी काम करना होता है, इवन हमको छोटे से छोटा काम करना होता है, झाड़ू लगाने से पोछा लगाने तक का काम करना होता है, तब जाके हमको एक किरदार मिलता है। एक महीने बाद में उसके लिए भी वेट करना पड़ता है, उसमें भी मुश्किल से एक लाइन तो मैं ज़्यादा बोल रहा हूँ, आधी लाइन मिलती है या एक वर्ड मिल जाता है। तो इस तरीके से मेरी जर्नी भी मेरी भी स्टार्ट हुई। आ, पहले स्टार्टिंग में एज सच ऐसा कुछ नहीं था, फिर धीरे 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 आ, कुछ शॉर्ट फिल्म मेकर्स हैं और Udaipur में कुछ अच्छे फिल्म मेकर्स हैं, नामी नाम है मैं लूँगा, जैसे सुबस्तु दक्ष भैया हैं, और उनके साथ में मैंने स्टार्ट किया था शॉर्ट फिल्म बनाना करना।
हम्म।
तो लाइक इस तरीके से धीरे धीरे कुछ छोटी फिल्मों के साथ में मैंने काम स्टार्ट किया और जर्नी अपने आप में बहुत बेहतरीन थी, क्योंकि क्या होता है ना, थिएटर से निकलने के बाद में ये नहीं पता था आप करें क्या।
करे क्या, हाँ।
Acting, कॉन्फिडेंस, स्टेज फियर सब सीख गया, लाउड बोलना कैसे करना वो सब कुछ सीखा था, स्टेज पे क्या करना है, स्टेज के ऊपर क्या करना है, इवन मैनेजमेंट कैसे मैनेज करना, वो सब तो थिएटर सिखा दिया। उसके बाद में अब आपकी आप जाएगा तो आ, कुछ ऐसे फ्रेंड्स थे कि भाई यार तू शॉर्ट फिल्म्स में काम करना, तेने थिएटर किया हुआ है, तो शॉर्ट फिल्म्स मिली।
हाँ। हम्म।
तो हुआ ये कि 2015 2012 में आई थिंक बारह या तेरह में मैंने थिएटर ज्वाइन किया था। तो ये जर्नी चली दो तीन साल तक और फिर यहाँ से भी सीखा, कई जगह से सीखा। फिर दो हज़ार पंद्रह में जब मेरा लास्ट फाइनल ईयर था, इंजीनियरिंग भी चल रही थी, शोज़ भी चल रहे थे, थिएटर भी चल रहा था, तो उसी दरमियान मेरे फ्रेंड के थ्रू किसी ने बोला कि भाई तू आ, किसी शॉर्ट फिल्म मेकर से मिल और आ, फिल्म में वो काम करना स्टार्ट कर, कुछ अच्छे किरदारों पे ऊपर, किरदारों के ऊपर।
हम्म।
तो लाइक फिर चालू किया तो सुवस्तु भैया हैं वो मिले, आयु एक आयुष शर्मा है Udaipur में, गौरव है, गौरव प्रभाकर करके, और बुरान अभी ये जो मेरे कॉन्टेक्ट में है, काफ़ी फिल्म मेकर्स हैं जो एक्टिवली वर्क कर रहे हैं, सौरभ जैन हैं। तो ये लोगों के साथ में धीरे धीरे मैंने फिल्म स्टार्ट करी। तो शॉर्ट फिल्म्स में मैंने काम करना स्टार्ट किया। अब शॉर्ट फिल्म्स में तो कभी कैमरा देखा नहीं, अपने तो स्टेज पे देखा कि बोलना होता है, डायलॉग बोलना होता है, कैमरा पे बिल्कुल डिफरेंट होता है, आपको लाउडली बोलना होता है।
हाँ। हाँ।
कैमरे पे आपका बहुत का बहुत मिनिमम एक लेवल होता है वॉइस का कि उतनी ही वॉइस में आपको बोलना है और फट जाएगी, प्लस आपको वो इमोशन भी उसी आवाज़ में उतना ही उस लेवल पे देना है।
हाँ, उससे ज़्यादा ज़्यादा फट जाएगी। हाँ हाँ।
आप ये नहीं बोल सकते ए मैंने थिएटर में तो, क्योंकि क्या होता है ना, ऑडियंस होती है, आपको लाउडली बोलना होता है तब जाके आवाज़ पहुंचती है।
हाँ
कैमरा तो यूँ कैप्चर करता है, छोटी छोटी सी वॉइस कैप्चर करता है। तो वहाँ पर कैमरे का सिनेरियो पूरा अलग, और कैमरे पे जब आप काम करते हो तो पूरा सिनेरियो चेंज हो जाता है आपका, बोलने का, एक्सप्रेशन का, क्योंकि छोटे छोटे एक्सप्रेशन काउंट होते हैं वहाँ पे।
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
तो ज्वाइन किया थिएटर, फिर उसके बाद थिएटर कंप्लीट हुआ तो फिर वो कर ये करने लगे कि फिल्में स्टार्ट करी, शॉर्ट फिल्म्स मिली, शॉर्ट फिल्म में काम करना स्टार्ट किया। तो शॉर्ट फिल्म में समझ में आया कि कैमरे पे इस तरीके से वर्क किया जाता है, डायरेक्टर अलग तरीके से अप्रोच करता है, और डायरेक्टर को क्या है ना, सब कुछ पता होता है कि एक्टर से कैसे काम करवाना है।
हाँ हाँ।
तो इस तरीके से कुछ शॉर्ट फिल्म स्टार्ट करी। शॉर्ट फिल्म स्टार्ट करने के दरमियान कुछ शॉर्ट फिल्म करी, तो मुझे दो हज़ार अठारह में एक पहली Bollywood की फिल्म मिली जिसका नाम था आ, आ, मैं नाम थोड़ा सा मिस कर रहा हूँ, विशाल भारद्वाज सर की फिल्म थी पटाखा, राइट। जो पटाखा फिल्म आई थी जिसमें सुनील ग्रोवर हैं सर, आर्टिस्ट हैं, और एक दो कुछ अच्छे बड़े आर्टिस्ट हैं, आई थिंक सानिया मल्होत्रा है उसमें। सो मेर, मेरा ऑडिशन हुआ। तो ये जो जर्नी है, मेरा भी ऐसा ही जर्नी गया पूरा कि आपका फ़ोटो मांगा गया, फ़ोटो सेलेक्ट हुआ, फिर Mukesh Chabbra टीम से एक पर्सन आता है, वो आपको बोलता है कि मैं आपको बुला रहा हूँ, आप आइए।
हाँ।
वहाँ पर मेरे को एक इंट्रो देना था, वो इंट्रो लिया, फोटोज फोटोग्राफ्स गए, इंट्रो के बाद में वापस एक और राउंड हुआ, उसके बाद में मेरा ऑडिशन हुआ। ऑडिशन होने के बाद में सर ने बोला कि इस लड़की को अपन इस किरदार में लेंगे। फिर मेरा डेट फाइनल हुआ, उसके बाद मेरी रिहर्सल हुई, देन फिर मुझे वो फिल्म मिली। हालांकि वो फिल्म रिलीज़ हुई, काफ़ी अच्छी फिल्म थी वो, बट मेरा सीन नहीं आया था, मेरा सीन कट गया था। तो वो कहते हैं ना कि चलो ठीक है, अभी कुछ नहीं किया, बट एक कैमरे के सामने, एक बड़े डायरेक्टर के सामने आपने काम किया। विशाल भारद्वाज अपने आप में बहुत बड़ा नाम है सर, बहुत आ, मतलब वो कोर सिनेमा बनाते हैं जिसको वो बोलते हैं रियल सिनेमा। आपने फिल्म देखी होगी काफ़ी उनकी।
हम्म हम्म।
तो काफ़ी अच्छी सिनेमा है उनका, सिनेमा में नाम है। तो काम कर लिया बट सीन नहीं आया तो थोड़ा दुख हुआ यार, चलो क्या करें। तो बोले यार चलो ठीक है, कुछ ना कुछ नया और अच्छा मिलेगा। तो उसी दरमियान वापस शॉर्ट फिल्म स्टार्ट करी, करना स्टार्ट किया। तो हुआ क्या, 2019 में मुझे वापस Mukesh Chabbra टीम से कॉल आता है। आ, उससे पहले मैं एक बार, एक दो बार कई बार मुंबई गया हूँ। इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि मुंबई गया हूँ तो मुंबई में आता जाता रहता था, ऑडिशंस देने जाता था।
बताइए। हाँ जी।
Mukesh Chabbra सर का ऑफिस है वर्सोवा में, तो वहाँ पर मैंने ऑडिशन दिया। अंधेरी में हम लेते थे फ्रेंड के साथ, फिर नायगाँव रहा मैं, तो वहाँ सर वहाँ से भी मैंने काफ़ी मतलब ऑडिशंस देने के लिए निकल जाते थे। तो करीबन बहुत टाइम हो गया, मैंने कहा यार मुंबई में कुछ हो नहीं रहा है यार, क्या करें, कुछ समझ में नहीं आया, क्योंकि सर्वाइविंग करना भी अपने आप में एक बड़ा टास्क है मुंबई में। तो वहाँ से वापस Udaipur आ गए, सब झोला वोला पैक किया अपना, बोले बोले भाई Udaipur चलेंगे। मैंने कहा चलो अब Udaipur वहीं कुछ देखते हैं। तो यू वोंट बिलीव कि वहाँ पर रहने के बाद में इतना काम, ऑडिशंस दिए बट काम कभी नहीं मिला। और जैसे मैं Udaipur आता हूँ 2019 में मेरे पास कॉल आता है कि Mukesh Chabbra टीम से, Mukesh Chabbra सर की टीम से कि आप एक फिल्म बनने वाली है, उसके अंदर मेन लीड में कार्तिक आर्यन है, सारा अली खान है और आयुषी शर्मा है और डायरेक्ट कर रहे हैं इम्तियाज़ अली सर, तो आप काम करेंगे क्या? तो मैंने कहा भाई साहब मैं, मैं, <laughs> तो मैंने कहा मैं मुंबई था तब क्या हुआ था आप लोगों को।
मना क्यों करूँ मैं तो हाँ रेडी हूँ मैं तो।
तो फिर कॉल आया तो बोले बिल्कुल, तो आपका फ़ोटो भेज दीजिए। तो मैंने फ़ोटो भेजा Mukesh Chabbra टीम को। उनमें जो जब Mukesh Chabbra सर की टीम की एक राजस्थान में जो टीम थी जो Udaipur में आया था, वो रेणुका पुरोहित मैम है, उन्होंने मेरा फ़ोटो मांगा था।
हम्म।
तो Udaipur में यहाँ पे सबसे पहले मेरे को एक कास्टिंग है नावेद करके, भाई है नावेद भाई करके, उन्होंने मेरे को कास्ट किया था कि Tarun भाई करोगे क्या, तो उन्होंने मेरा प्रोफाइल भेजा होगा, फ़ोटो उनको अच्छा लगा तो उन्होंने मेरा फ़ोटो मांगा। तो फिर रेणुका से डायरेक्ट मेरा कोऑर्डिनेशन हुआ, कॉल आया कि मैं Mukesh Chabbra टीम से बात कर रहा हूँ Tarun और आपको आना है एक इंट्रो वीडियो देने के लिए। तो मैं पहुँच गया, अपना गुलाबबाग में कोई होटल है, मेरे को नाम याद नहीं प्रॉपर, तो वहाँ पर गया, इंट, मेरा इंट्रो लिया उन्होंने, बोले चलो ठीक है। मैंने कहा मैम कब तक आप बताएंगे, क्योंकि मैं अंदर से तो एक्साइटेड था इम्तियाज़ अली सर के साथ फिल्म करनी है, और मैं ऑलरेडी बहुत बड़ा फ़ैन इसलिए था क्योंकि मैंने रॉक, रॉक स्टार देखी हुई थी रणबीर कपूर की, तो मैं बहुत बड़ा फ़ैन था।
हाँ। सही बात।
रॉक स्टार अपने आप में एक बहुत बड़ा मास्टरपीस है, अभी भी है, उसके सारे गाने हैं।
हम्म, अभी भी है।
तो मैंने कहा इम्तियाज़ अली सर बना रहे तो यार बस काम मिल जाए अंदर, तो अलग ही लेवल पे एक्साइटमेंट था।
हाँ, हाँ।
फिर रेणुका मैम ने बोला ठीक है Tarun जैसा भी होता हम बताते हैं तुमको।
हम्म, हम्म।
फिर मैं घर आ गया और फिर वापस मेरे को फ़ोन आता है कि Tarun तुमको वापस आना है, तुम्हारा इंट्रो हुआ, अब तुम्हारा ऑडिशन लेंगे हम, तो वो हम स्क्रिप्ट देंगे उसके अकॉर्डिंग ऑडिशन बोलना है आपको।
अच्छा।
मैंने कहा ठीक है। तो मुझे कुछ लाइन्स दी गई, ए, पुलिस वाले से समथिंग थी, कुछ डंडा वंडा ऐसे ही क्यों कुछ पकड़ाया था, बोले ऐसा ऐसा डायलॉग है तुम बोलो।
ठीक।
तो मैंने कर लिया, वहाँ पे किया। तो मैंने कहा मैम मैंने कर लिया, तो अब मतलब सही जा रहा है क्या? तो मैं खुद भी डर रहा था कि भाई सही नहीं किया तो क्या करेंगे, फिल्म नहीं निकल जाए।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो माइंड में वो सारी चीज़ें बैक हैंड में चल रही थी। बोले नहीं नहीं अच्छा गया है, ठीक है, जैसा भी होता है मैं सर को दिखाती हूँ, तो फिर उसके बाद वो डिस्कस करेंगे।
अच्छा।
तो मैंने कहा ठीक है। फिर मैं घर आ गया। तो हुआ क्या कि ये सारा चीज़ तो हो गया, उसके बाद मैं उसी दरमियान दो फिल्में चल रही थी, इरफान सर की भी फिल्म का अंग्रेजी मीडियम, उसमें भी मेरा ऑडिशन हुआ था।
हाँ हाँ। अच्छा।
और उसी time audition Imtiaz Ali sir Love Aaj Kal film के भी लिए थे इम्तियाज़ अली सर ने, तो दोनों में मैंने ऑडिशन दिया था। तो उसमें तो मेरा अंग्रेजी मीडियम में तो मेरा कोई दूर दूर तक ऐसा नहीं सिलेक्शन नहीं हुआ। तो मैंने कहा चलो ठीक है कोई ना। और यहाँ पर भी मेरा फाइनली सबका सेलेक्ट हो, जो जो Udaipur से सेलेक्ट होता है उनका हो गया। और मेरे पास ये फ़ोन आता है कि Tarun आपका नहीं हुआ है, और एक्सट्रीमली सॉरी, रेणुका से मेरी बात हुई थी, तो बोले कि Tarun आपका नहीं हुआ है तो नेक्स्ट में अगर कुछ भी होगा तो मैं I will definitely refer you. मैंने कहा ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं। तो ऐसे ही बैठे होता, मैंने कहा यार इम्तियाज़ अली सर की फिल्म चली गई यार, मेरे को करना था करना था। तो आ, मेरे काफ़ी अजीज़ हैं और काफ़ी बड़े भैया की तरह मैं मानता हूँ उनको, सुवस्तु भैया बोलता हूँ मैं उनको, दक्ष सुवस्तु दक्ष भैया। तो फिल्म मेकर हैं काफ़ी अच्छे, और, और Udaipur में काफ़ी नाम भी है उनका। तो उनका आ, मैं ऐसा पर्सनली मैं जनरली बहुत कम बोलता हूँ, बट ये मीडिया है और दुनिया तक जब बात जानी तो उनका इंट्यूशन इंट्यूशन जो है बहुत पॉजिटिव और बहुत अच्छा है। वो कभी कुछ बोलते हैं ना दिल से तो वो बात सही में मुझे लगता है कि होती है और परफेक्टली जाती है किसी की लाइफ में। तो मैं ऐसे ही आई थिंक सैटरडे संडे का कुछ था, वीकेंड का टाइम था, मैं सो रहा था अपने घर पे, चिल मार रहा था। तो दक्ष भैया का फ़ोन आया कि Tarun आ, सारे जने जा रहे हैं, तुम क्यों नहीं जा रहे हो? आ, आज जो जो सेलेक्ट हूँ वो सब रेडिसन में बैठे हुए और उनका है ना वो है आ, आज फाइनल इम्तियाज़ अली सर से मिलने जा रहे हैं, तो उनको दिखाएंगे कि क्या क्या है अपना अपना जो भी प्रेजेंटेशन है कैरेक्टर के हिसाब से जो फाइनल है।
हम्म। हाँ।
मैंने कहा ठीक बात है। मैंने कहा दक्ष भैया मेरा तो हुआ नहीं है, मेरे को तो साफ मना कर दिया है, तो अभी अपना तो कोई चांस नहीं है। तो मतलब मैं जितना कॉन्फिडेंट नहीं था, सुवस्तु भैया इतना कॉन्फिडेंट, Tarun तेरा होगा, मैं बोल रहा हूँ तेरे को, और तू फिल्म में बहुत बड़ा किरदार निभाने वाला, तू जा और तू ऑडिशन दे। मैं जाऊँ कैसे, एंट्री नहीं, बोले झूठ भी बोलना पड़े तू जा।
हाँ हाँ
तो कहानी के स्टार्ट होती है कि मैंने कहा ठीक है, मैं कहा चला जाता हूँ, घर पे तो था ही मैं, संडे था या सैटरडे समथिंग था, वीकेंड था, मैं कहा घर पे ही क्या ही कर लूँगा, तो मैं तो निकल गया। और मैं गया रेडिसन के बाहर में, तो बोले कि किससे मिलना है? मैंने कहा वो मेरे को बुलाया था ऑडिशंस के लिए, जबकि मेरा सिलेक्शन ही नहीं हुआ था।
हाँ हाँ।
तो बोले ठीक है एंट्री, हाँ।
एंट्री मिल गई।
तो बोले कि वो तो इम्तियाज़ अली सर ने बोला है कि आना है, तो मैं आया हूँ। तो अंदर वो रेणुका मैम ने बोला है कि आ जाना, तो अंदर गया, बोले ठीक है। अब सारे जने इकट्ठा, जिन जिन का सिलेक्शन हुआ, और वहाँ पर कास्टिंग वाले भी नावेद भाई भी थे जिन्होंने मेरा प्रोफाइल भेजा था, वो रेणुका मैम भी थी।
हम्म।
तो बोले यार Tarun तुमको फ़ोन भी तो किया था, तुम्हारा तो हुआ नहीं।
नहीं नहीं हाँ।
तो मैंने कहा बात तो सही है <laughs> कि मेरा हुआ नहीं है, बट मैं आया हूँ।
हाँ वही नहीं है। हाँ।
तो बोले अच्छा नहीं नहीं तुम्हारा नहीं हुआ है। नावेद ने बोला यार Tarun भाई तुम्हारा सिलेक्शन ही नहीं हुआ है यार, तुम कैसे आ गए, ये तो सेलेक्ट वाले को बुलाया है। मैंने कहा यार बात तो आपकी सही है, बट मैंने कहा अगर इम्तियाज़ अली सर देख लें या कुछ ऐसा हो जाए कि मैं उनको हाँ या मैं कुछ करके दिखा दूँ।
ऑन द स्पॉट हाँ हाँ।
तो ऐसा कुछ हो जाए तो काफ़ी मेरे लिए अच्छा रहेगा। तो बोले नहीं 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 नहीं। तो ऐसा ही मैम से मेरी बात चल रही थी, तो नावेद भाई ने बोला कि नहीं यार Tarun भाई आपका नहीं हुआ है, ऐसा नहीं होगा। और रेणुका मैम बोल रही थी Tarun तुम्हारा सिलेक्शन नहीं हुआ तो प्लीज़ तुम जा सकते हो, आप हम ऊपर जा रहे हो करके। तो उसी दरमियान क्या इम्तियाज़ अली सर वहाँ पर ऐसे ही रैंडम जा रहे थे, मतलब गैलरी के ऊपर ऐसे कुछ क्रॉस हो रहे थे।
ओके।
तो उन्होंने बोला रेणुका क्या चल रहा है, आ जाओ फटाफट इनका ऑडिशन लेते। हाँ हाँ सर मैं आ रही हूँ, और कौन है इसको भी ले आओ। तो बोले कि अ, मैंने कहा मेरे को acting अच्छी आती है, मैं एक बार करके दिखा सकता हूँ, कुछ अच्छा इंप्रूवमेंट होगा तो मैं वहीं ऑन द स्पॉट कर दूंगा।
हम्म,
तो मैंने सीखा हुआ था थोड़ा बहुत। तो बोले ले आओ इसको।
अच्छा।
तो इम्तियाज़ अली सर ने बोला कि बुला लो इसको।
हो।
तो मैंने कहा ठीक है भाई, ये तो सही हो गया, एकदम सही हो गया।
हाँ एकदम सही ट्रैक पे जा रहे हैं एकदम।
हाँ, और जबकि मेरा सिलेक्शन भी नहीं होता और मेरा जाने का ही था। नावेद भाई ने मेरे को बोला था कि Tarun भाई आपका नहीं हुआ और ये हो सकता है फिर इनकी टीम वगैरह बुरा मान जाए यार आपका नहीं हुआ और आप ऊपर आ रहे हो।
जो है उनका भी चला जाए।
हाँ, और जो है वो तो बोलेंगे।
<laughs>
तो ऐसा मेरा बहस चल रहा, बहस तो क्या एक नॉर्मल हेल्दी कन्वर्सेशन चल रही थी रेणुका मैम और नावेद भाई से। तब तक इम्तियाज़ अली सर ने बोला कि ये कौन है लड़का बोल रहा है acting आती है मेरे को, acting आती है, इसको ऊपर बुला लो अपन देख लेते हैं।
अच्छा।
तो मैं ऊपर गया तो वहाँ पर सब बैठे होते, इम्तियाज़ सर बैठे हो, तो मैं तो इम्तियाज़ सर को देखते हुए तो फैन मैं देखा भाई साहब इम्तियाज़ अली सर खड़े हुए हैं। तो वहाँ पर मेरा आ, ऐसा सबका अपना अपना चल रहा था। तो बोले कि रेणुका वो लड़का था ना जो तुम्हारा को चल रहा था, बोले कि उनका सिलेक्शन नहीं हुआ तो उनको भी आ, एक बार एक कैरेक्टर देते।
हम्म।
तो बोले कि ये कैरेक्टर है Tarun, ये ये करो और अपन फिर देखते हैं करके। तो मुझे स्क्रिप्ट दी, ऐसा ऐसा किया। तो बैठे होते तो उन्होंने मेरे को देखा, मैंने कहा सर मैं जाऊँ? बोला नहीं नहीं जाओ मत, अब मेरी फिल्म में काम करना, काम करो और इसको लेना चाहिए था तुमको, ऐसा उनकी टीम को बोला। टीम के जो कुछ लोग थे तो बोला यार इस बंदे को लेना चाहिए था, अच्छा कर रहा है ये और मेरे को चाहिए ऐसा एक किरदार अपनी एक फिल्म के अंदर। तो मैंने कहा यार ठीक है सही हो गया।
वाह।
तो अंदर तो लड्डू फूट रहे कि भाई इम्तियाज़ अली सर की फिल्म Love Aaj Kal, कार्तिका रहे तो सारा अली खान, मतलब अलग लेवल पे।
हाँ।
और घर पे आके तो नॉर्मल हो गया। मैं, मैंने किसी को कुछ नहीं बताया, मैं मेरा आदत ही नहीं है, मैं जनरली नहीं बताता हूँ जब तक फिल्म रिलीज़ नहीं हो जाती उसके बाद में मैं इतना नहीं करता हूँ उसका।
अच्छा। अच्छा ओके।
हाँ मेरा है मतलब काम कर लो ठीक है, आगे बढ़ो और काम करते जाओ, अच्छे से काम करते जाओ, कुछ अच्छा काम करोगे डिलीवर करो, दैट्स इट। तो ये सीन हुआ, तो सारी पिक्चर क्लियर। और अपन ने तो बोल सोच लिया कि भैया अपने को तो कैरेक्टर मिल गया अच्छा खासा और अपना शूट होने वाला है। अब हुआ क्या ना, कहता ना कि सिनेरियो कैसे चेंज होता है लाइफ में, तो वहाँ पर ऐसा फाइनल था कि मेरे को करना है और ये किरदार करना है, पूरा फिक्स्ड है।
हाँ हाँ।
पुलिस वाले का एक किरदार मिला था मुझे, हवलदार का, वो मुझे को करना है।
अच्छा।
तो भाई अब वहाँ पर ऑन सेट में गया, वहाँ पर बाद में मुझे पता चलता है कि मेरा किरदार किसी और को दे दिया गया है, कोई थिएटर के माने वो बड़े कलाकार थे, मेरा किरदार उनको दे दिया गया, मुझे पीछे खड़ा रहना और मेरा कोई फ्रेम ऐसा है नहीं ऐसा, बस पीछे ऐसे डंडे लेके चलना है।
अच्छा।
तो मैंने कहा यार मेरे को तो रिहर्सल करवाई, मेरा ऑडिशंस हुआ, ये सब कुछ हुआ, और मेरे को मेजर कैरेक्टर दिया गया, फाइटिंग का था कार्तिका के साथ, तो सब तो खत्म हो गया। स्टेज आप सेट पे जाते हो और आपको पता चलता है आपका किरदार है ही नहीं, तो आप सोचो एक बार आप माइंड प्रिपेयर ही नहीं हो पाए उस चीज़ के लिए।
हाँ है ही नहीं, हाँ एकदम पहले अंदर।
मैंने कहा चलो ठीक है कोई ना, वो भी जो मिल रहा है वो करेंगे अच्छे से, क्यों करना है अपने को प्यार है चीज़ से।
हाँ हाँ।
तो करना है acting से, तो गए। तो हुआ क्या, कॉन्सिडेंसली जो किरदार उन थिएटर के जो सर थे बहुत अच्छे, मैं नाम मुझे शायद नहीं पता, बट मुझे वो कलाकार थे, बड़ा नाम था, उनको मिला। बट उनसे दो तीन बार वो, वो कैरेक्टर करवाया, वो कैरेक्टर निकल के नहीं आ पाया।
के
तो इम्तियाज़ अली सर क्या ऐसे कैरेक्टर कर रहे थे, वो जब देख रहे थे तो उनका टाइम भी जा रहा था। उन्होंने बोला यार वो एक लड़का था जिसको मैंने कुछ बताया था, तो इसका उसको बुलाओ ना यार एक बार। तो बोले कि आप एक बार ये स्क्रिप्ट लो और मुझे अभी ऑन स्पॉट यही कैरेक्टर करके बताओ, ये किरदार मुझे अभी करके बताओ। तो मैंने उनको वह करके बताया, उन्होंने विद इन सेकंड में बोला रेणुका, मतलब उनके जो असल रेणुका तो नहीं सॉरी, उनके जो एडी थे इम्तियाज़ अली सर के, रे, रेहान करके कोई नाम, नाम मैं नाम बोल रहा हूँ, तो उनके जो एडी हैं उनको बोला कि इसको ये कपड़े दो और इसको ये लाइन्स दो, उसको बोला ये मेरा किरदार कैरेक्टर यही कर रहा है, फाइनल है।
अभी कर
फिर मुझे वापस वहाँ पर मेरा कैरेक्टर वापस मुझे वो मिला, then on on the spot ये कैरेक्टर चेंज हुआ, फिर मुझे वो फिल्म में रोल मिला और फिर वो आ, किरदार स्टार्ट हुआ और फिर फिल्म रिलीज़ हुई और बहुत अच्छे से, और लोगों ने देखा लव आजकल के अंदर, तो वो काफ़ी अच्छा एक बड़ा मेरे लिए भी एक एक्सपोजर था, डेब्यू हो गया।
डेब्यू हो गया आपका।
और एक बहुत इंटरेस्टिंग इस चीज़ इसके अंदर हुई थी कि मेरी शक्ल देख के आ, मुझे कपड़े नहीं दिए गए बहुत देर तक। बोले कि यार सर ने इसको कैसे, वहाँ पे जो ड्रेसिंग वाले कुछ थे उनका कुछ इशू था पर्सनल, अब क्या पता नहीं क्या होगा, सबका अपना माइंडसेट है।
अच्छा।
तो बोले कि यार इसको कैसे सर ने सेलेक्ट कर लिया, इसकी तो शक्ल ही अच्छी नहीं लगती है, इसको कैसे दूँ। उसने मेरे को कपड़े नहीं दिए पंद्रह मिनट तक, पंद्रह से बीस मिनट तक डील हो गया।
ओ।
फिर मैंने बोला सर मेरे को क्लोथ नहीं, कपड़े नहीं मिल रहे। बोले लड़का आ ही नहीं रहा है, क्या हुआ? तो मैंने बोला सर मेरे को कपड़े नहीं मिल रहे। तो बोले इसलिए नहीं मिल रहा, वो बंदे को पसंद नहीं, इसको कैसे ले कैसे लिया, मतलब अपना अलग ही चल रहा था उस। मैंने सबको साइड में रखते हुए मैंने कहा भैया जिसको जो सोचना सोचो, मैं अपने अंदर शांत और खूबसूरत हूँ, काम करना आया हूँ, मिल जाएगा तो ठीक है, नहीं तो घर चला जाऊँगा, कोई दिक्कत नहीं है। सेट पे मुझे फिर बीस मिनट बाद में, काफ़ी देर बाद में, बीस पच्चीस मिनट बाद में मुझे अपने अपना जो ड्रेस कोड था वो मिला। फिर मैं सेट पे गया और शूट हुआ और फिल्म रिलीज़ हुई, उसमें मेरा किरदार आया। और इवन मैं शुक्रिया करना चाहूँगा इम्तियाज़ सर का, उन्होंने मुझे ट्रेलर में स्पेस दिया। होता क्या है ना, एक नया जो कैरेक्टर होता है, जो जिसका अभी तक कोई फेस वैल्यू नहीं है, जो जानता नहीं हो, उसको आप एक बड़ा डायरेक्टर आपको ट्रेलर में स्पेस दे रहा है, वो एक किरदार के लिए बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि ट्रेलर में होते हैं बड़े चेहरे जो फिल्म को प्रेजेंट कर रहे हैं।
हम्म। बड़ी बात, राइट। हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म।
बट मुझे उस ट्रेलर के अंदर ही स्पेस मिला। और मेरे जब ट्रेलर आया तो मेरे कुछ लोगों ने मतलब मिलने वालों ने फ़ोन किया, तो बोले यार भाई तू ट्रेलर में है? मैंने कहा यार भाई पता नहीं, मैं उस टाइम जॉब पे था। तो बोले पता नहीं। मैंने कहा फिर मैंने देखा, मैंने कहा हाँ यार वो तो सर ही मैं ही हूँ।
<laughs>
फिर वो समझ में आ गया कि ये शॉट इसलिए लिया था। फिर फिल्म रिलीज़ हुई, फिल्म में मेरा पूरा सीन आया, फिर वो पूरा एक सीन है पाँच मिनट का जिसमें मेरी फाइटिंग है, कार्तिक आर्यन सर डायलॉग्स है, फिर वो निकल जाते हैं, देन फिर मेरा आ, रोते हुए एक सीन है, तो फिर वो फिर वहाँ से कट होता है सीन।
तो जैसे कि आप अभी Casting Director भी हो और आप acting भी कर रहे हो, तो आप इतनी सब चीज़ें एक साथ जब लेकर चलते हो तो कभी आपके मन में ऐसा नहीं आया कि मैं जैक ऑफ ऑल हो जाऊं और मास्टर ऑफ नन, तो ऐसा कभी कुछ नहीं हुआ?
नहीं, एक्चुअली अनंत, ऐसा है ना कि स्टार्टिंग में जब मैंने स्टार्ट किया था तो ये चीज़ माइंड में आई थी, बट क्या होता है ना, जब आप थिएटर करते हो ना तो थिएटर आपको एक लिबर्टी देता है कि आप जो करना चाहो करो, हर एक डिपार्टमेंट खुला है।
हम्म, हम्म, हम्म।
इवन आप किसी एक्टिंग स्कूल में जाओगे, एनएसडी में जाओगे, कहीं पे भी जाओगे, एफटीआई में जाओगे, तो आपको है ना डिपार्टमेंट चूज़ करने होते हैं।
हाँ, हाँ।
तो यहाँ पर मेरे साथ एक ऑप्शन था कि ये अच्छा ये कर रहा है, ठीक है चलो singing भी अच्छा गाते हो यार तुम, तो हमारी आप पीछे से बैकग्राउंड में आवाज़ दे देना तुम कुछ अच्छी सी वॉइस।
हाँ, हाँ।
फिर उसके बाद में और चीज़ें पता चली कि यार Tarun एक काम करो, तुमने कुछ गाना वाना लिख, लिख सकते हो क्या? हाँ हाँ लिख लेंगे। तो ऐसा करके हाँ हाँ बोल देते थे।
हाँ।
अब वो गाना लिखना मतलब लिखना, तो गाना लिखने बैठे तो पता चला यार अपन गाना लिख सकते हैं यार।
लिख सकते हैं, हाँ।
मतलब एक, एक बंदा जो पसंद कर रहा है किसी शब्द, किन्हीं शब्दों को, तो, तो अप्रिशिएशन मिल रहा है, तो हो, हो सकता है वो कर सकते हैं, तो अपन करने लगे ये चीज़।
हम्म। हाँ,
तो फिर मैंने ये चीज़ें अप्लाई करी। फिर मैंने धीरे धीरे acting करना स्टार्ट किया। तो acting मुझे पहले नहीं पता थी, थिएटर से पहले मुझे ये नहीं पता था, बट ये पता था हाँ कर सकते हैं, किसी ने बोला है कि तुम कर सकते हो, इसी तरीके से सारी चीज़ें की। फिर किसी ने बोला कि तुम आर्टिस्ट भी तुम्हारे जुगाड़ से या जैसा भी तुम लाते हो और तुम अच्छे आर्टिस्ट लाते हो। स्टार्टिंग में मैंने ये किया, भाई काम करना है क्या, देख मेरे को तो पैसा नहीं मिल रहा और तेरे को काम मिल जाएगा, मेरा रोल नहीं मिल रहा है मुझे। होता क्या था ना, मुझे रोल मिलते थे तो आ, यार Tarun तुम्हारा है ना वो जो कैरेक्टर है ना वो सेट नहीं हो रहा, तो तो मेरा मेरा ऐसा होता था यार इस इतना मेहनत करा, क्योंकि फिल्म मेकर्स बहुत मेहनत करते हैं।
हम्म, हम्म। हाँ, बैठ नहीं रहा वैसा, हाँ। हाँ, हाँ।
पाँच मिनट की फिल्म आपको लगती है शॉर्ट फिल्म्स में काउंट होती है, बट उसके बैकएंड में जो मेहनत होती है ना, वो जो फिल्में बनाते हैं वही लोग समझ सकते हैं, जो आर्टिस्टिक हैं जो उन चीज़ों को समझते हैं वही समझ सकते हैं।
बिल्कुल।
तो मैं सोचता था कि यार यार इसका फिल्म ऐसा टाइम ख़राब ना हो, बन जाए। तो मैं क्या करता था भाई, आ, मैं, मेरे पास एक फ्रेंड है मेरा, तो वो तुमको जैसा चाहिए ना वैसा तो मैं दूँ क्या? बोला हाँ हाँ लाओ ना। तो भाई करेगा क्या, तो उसको मैं भेज देता था। तो ऐसे करते करते जर्नी स्टार्ट हुई, तो मैंने लोगों को बोला तू भी वहाँ जा, तू भी वहाँ जा, पैसे का मुंह मत रख, तुझे काम बहुत अच्छा मिलेगा, वो पैसे भी मिलेंगे।
हाँ।
तो मैंने कहा बहुत सही है। फिर धीरे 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 लोगों से कनेक्शन बना और फिर इस तरीके से चीज़ें करने लगा। तो फिर मुझे एक चीज़ पता चली कि अगर आप बैलेंसिंग बैलेंस करते हो ना कुछ चीज़ों को प्रॉपर तरीके से, तो मैनेज हो जाती है।
हम्म।
अभी जैसे singing का वगैरह जैसे आपने बताया, तो मैंने स्टार्ट किया था नो डाउट, बट थोड़ा कम हुआ है, बट ख़त्म नहीं हुआ है। मेरा casting और मेजरली acting है मेरा, और कास्ट मैं करता हूँ अच्छे प्रोडक्शंस को और अच्छी चीज़ों के लिए मैं casting करता हूँ। तो वो चीज़ें बैलेंस करना और मैनेज करना, इवन अभी मैंने आ, कुछ एक इवेंट्स भी करवाए हैं, अपना एक टीम है पूरा, तो बस्सी आए, अनुभव बस्सी आए थे, तो इससे पहले जाकिर खान सर आए थे, तो जाकिर खान भाई का भी मैंने करवाया था, तो हमारे वॉलेंटियर्स लगे थे।
हाँ।
तो ऐसे टीम मैनेज करके आ, मैंने करना स्टार्ट किया। तो मुझे लगा कि हम कर सकते हैं, और कर सकते हैं तो क्यों ना करें। और बैलेंसिंग, हर एक चीज़ बैलेंस हो रही है प्रॉपर तरीके से, तो वो आपको देखना है कि आप किस तरीके से उन चीज़ों को बैलेंस कर रहे हैं।
राइट।
अच्छे से एग्जीक्यूट हो रही तो करिए, अगर आपको लगता है कि यार नहीं जा पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, तो आ जाइए पीछे, कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको कोई रोक टोक नहीं रहा, ज़बरदस्ती कि आपको करना ही है, आप अपने हिसाब से ही कीजिए अच्छे से, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो इस तरीके से स्टार्ट किया तो अभी काफ़ी चीज़ें एक साथ चल रही है, casting भी चल रही है, acting भी चल रही है, म्यूज़िक वीडियो में खुद भी काम भी कर रहे हैं, तो बहुत सारी चीज़ें एक साथ चल रही है, आर्टिस्ट मैनेजमेंट का भी देखते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें एक साथ चल रही हैं।
वाह। अ, जैसा कि आपने फिल्म्स करी है तो अ, कई बार लोग आपके पास आते होंगे और कहते होंगे यार आपको उस मूवी में देखा, वहाँ पे देखा, आपने Bollywood में डेब्यू किया, तो ये जो वैलिडेशन वाली जो चीज़ है, इस ये आपको आगे और काम दिलाता है, आपके अकॉर्डिंग क्या है इसमें?
हाँ, मैं कहना चाहूँगा बिल्कुल दिलाता है, क्योंकि उन्होंने कहीं ना कहीं मुझे देखा है, मेरे काम को देखा है, तो मुझे अप्रिशिएट ही किया है।
हम्म।
और वो अप्रिशिएशन करना मेरे लिए बहुत बड़ी चीज़ होती है, क्योंकि क्या होता है ना कि आ, ये वर्ल्ड ऐसा है, इंडस्ट्री ऐसी है कि आप काम कर रहे हो, जब तक आपको रिकॉग्निशन नहीं मिलता है ना तो आपका कॉन्फिडेंस नहीं बिल्डअप होता है, क्योंकि लोग डिमोटिव करने वाला हज़ार बैठे हुए हैं।
नहीं मिलेगा, हाँ। हाँ।
इवन मैं ऐसा नहीं बोलता कि हर जगह आपकी फैमिलीज में भी होंगे कि ये क्या कर रहा है, ये कोई चीज़ होती है करने की।
हम्म, हम्म।
और जब आप ये कहावत है कि जब लीग से और दुनिया से आप कुछ हटके करते हो ना तो ताने सुनने पड़ते हैं, और जब आप एक मुकाम तक पहुंच जाते हो ना तो वही दुनिया आपके लिए तालियां बजाती है।
सही बात।
तो दो चेहरे हैं इस समाज के, और वो वो बड़े गंदे हैं जो मैं फेस कर चुका हूँ और कर भी रहा हूँ अभी, बट ऑब्वियसली बात है।
हाँ, हाँ।
तो ये एक चीज़ थी। तो वैलिडेशन जब मिलता है तो मुझे ऐसा लगता है कि यार मैंने चलो सौ परसेंट नहीं एक परसेंट तो कुछ किया, किसी की लाइफ में कुछ अच्छा किया तो मेरे तारीफ़ कर रहा है, तो उससे क्या होता है ना, वो बोलता है अरे यार उस लड़के ने वो काम किया था तो मैंने उस तारीफ सुनी थी उसके तो, तो, तो उसको लेना यार भाई, यार उसके साथ काम कर मज़ा आएगा, अगर नहीं जमता है तो फिर मत करना।
सही बात है, हाँ।
तो उससे वापस एक नया कनेक्शन बनता है और एक नया काम मिलता है, और वही उतनी ही खूबसूरती से जब हम करते हैं तो वो आगे अप्रोच करते हैं कि यार इनके साथ काम करना चाहिए, बहुत अच्छा इनका काम है। तो इस तरीके से काम मिलता है। तो मेरे लिए तो ये ये समझ लो कि एक बूस्टर है वैलिडेशन, तो मैं बहुत पॉजिटिवली लेता हूँ, और गलतियाँ भी हैं तो अगर बताते तो मैं उसको स्वीकार करता हूँ, फिर उसको सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ अपने काम के थ्रू।
तो अगर हम बात करें बीइंग एन एक्टर, आप वो क्या तीन एडवाइस देना चाहोगे एस्पायरिंग एक्टर्स को जो आपको देख रहे हैं अभी?
आ, अगर आपको सही में, मैं as an a professional actor की बात नहीं कर रहा, अगर जीवन में एक अच्छा कलाकार बनना है, कलाकार किसी भी फॉर्म में हो सकता है, हर एक फॉर्म में कलाकार छिपा हुआ है।
हम्म, हम्म।
आपको सबसे पहले सुनना होगा। जिस दिन आपने सुनना स्टार्ट कर दिया कि आपको ये काम मिला, सुन लो आप उसको, और जितना सुनोगे जानोगे खुद को और दुनिया को भी।
हम्म।
सुनना सीख लो, जो काम मिला है उसको सहज रूप से स्वीकार कर लो, उस काम में अपना हंड्रेड परसेंट दे दो, फिर भगवान पे छोड़ दो।
हाँ।
अगर आप ये तीन चीज़ कर लेते हैं, सुनना सीख लो, काम को अच्छे से समझ लो, कर लो और उसको मेहनत से करो, शांत रहो, ऊपर वाले पे विश्वास रखो, चीज़ें सॉल्व हो जाएगी, काम मिलता रहेगा, काम करते रहेंगे, सकारात्मक होते जाओगे। एक शक्ति है जो सकारात्मक है, उस पर ध्यान लगा के रखो, अपने आप सब कुछ अच्छा होगा, दैट्स इट. बट मेहनत करनी पड़ेगी, खुद पे विश्वास रखना पड़ेगा और डिमोटिव नहीं होना है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें डिमोटिव करने के लिए है। मोटिवेशन खुद से नहीं मिले तो खुद से खुद को मोटिवेशन दो। बस यही है मेरा मोटो कि तीन चीज़ें लाइफ में फॉलो करें, शांत रहें, काम करें, सहज रहें और मेहनत करें, दैट्स इट.